एक ठरकी बच्चा जिसका ये सपना है कि वो एक ऐसी दवाई बनाए जिससे कि वो खुद गायब होकर अपनी ठरक को पूड़ा करना चाहता है फिर जब वो बरा होकर एक बहुत बरा साइंटिस्ट बनता है तब वो अपनी ये ठरक वाली इन्वेंशन पूरी भी करता है और फिर वो गायब होकर ऐसे ऐसे बड़े बड़े कांड करता है कि कोई सोच भी नहीं सकता मूवी शुरू होती है और हमें केलविन नाम के बच्चे को देखते हैं जो कि अपनी टेलिसकोप की मदद से खिड़की से कुछ देख रहा था तब ही उसकी मा उसके रूम में आती है और वो अपने बेटे को ऐसे देख कर बहुत खुश होती है कि उसका बेटा इतनी कम उम्र में ही डिसर्च वगेड़ा कर रहा है लेकिन जब वो अपने बेटे के टेलिसकोप में देखती है तब उसे पता चलता है कि उसका ठड़की बेटा अपने परोसवाली आंटी के संतरित देख रहा है जिसके बाद केल्विन की मा उस पर बहुत गुसा होती है और उसे कहती है कि इस उम्र में तुमें ठरक नहीं बलकि अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए ताकि तुम बड़े होकर एक बहुत बड़े आदमी बनो जिसके बाद मुवी सीधा शिफ्ट होती है 20 साल बाद जहां पर हम देखते हैं कि केल्विन अब एक बहुत बड़ा साइंटिस्ट बन चुका है वो कुछ साइंटिस्टों के सामने अपनी एक दवा जो उसने इन्वेंट की थी उसका प्रदर्शन करने के लिए खड़ा था वो उनको समझा रहा था कि इस दवा की मदद से हम इंसानों को इन्वीजिबल बना सकते हैं लेकिन वहां पर मुझूद कोई भी साइंटिस्ट उसकी बाद पर यकीन नहीं कर रहा था और इसी बीच सभी लोगों को यकीन दिलाने के लिए केलविन अपने आपको उस इन्जेक्शन से दवाल डालता है लेकिन इन्जेक्शन लगाने के बाद भी कोई असर नहीं होता और केलविन वहीं सब के सामने खड़ा था ये सब देखकर वो साइन्टिस्ट केलविन के ओपर बहुत जोर जोर से हसने लगते हैं उसका मजाक उड़ाते हैं ये सब देखने के बाद केलविन इतना ज्यादा गुसा हो जाता है कि मानो वो पागल हो गया था उस पर जो scientist सबसे ज़्यादा हस रहा था वो scientist को ही पीटने लगता है वो उसे इतना पीटता है कि वो scientist वहीं पर मर जाता है जिसके बाद court Kelvin को जेल में नहीं बलकि एक mental hospital में सजा सुनाती है जहाँ पर उसका इलाज होना था फिर हम 6 महीने बाद का scene देखते हैं जहाँ पर physics के teacher की मौत हो चुकी है इसलिए अब से तुम्हें physics मिस्टर स्मित पराएंगे और ये मिस्टर स्मित कोई और नहीं बलकि Kelvin ही था जो की पागल खाने से भागने के बाद नाम बदल कर रह रहा था ये बच्चे इतने शैतान थे कि वो Kelvin का भी मजाग उड़ाते हैं लेकिन Kelvin उन्हें ignore करता है और अपनी classes शुरू करता है वहीं पर Kelvin को एक लड़की पसंद आती है वो उसे खड़ा करता है और उससे कुछ सवाल पूछता है लेकिन इस class के बच्चों को कुछ भी नहीं आता था वो स्कूल में आकर बस शैतानी ही किया करते थे इसलिए Kelvin भी जब उससे सवाल करता है तब वो लड़की भी Kelvin के सवालों को हवा में उड़ा देती है जिस पर Kelvin को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है लेकिन वो किसी तरह खुद पर काबू करता है आगे हम देखते हैं कि कुछ लड़किया डांस कर रही होती है तब ही Kelvin वहां से गुजरता है और ज जॉर्डन उन लड़कियों को नहाते हुए देख रहा होता है कि किस तरह जॉर्डन उन लड़कियों को नहाते हुए देख रहा है और मजे ले रहा है और फिर जब जॉर्डन वहां से चला जाता है तब Kelvin उसी जगह पर जाता है और उन लड़कियों को नहाता हुआ देखत Kelvin काफी देर तक उन लड़कियों को नहाता हुआ देखता है लेकिन तभी वहाँ पर स्कूल की प्रिंसिपल आती है और जब वो Kelvin से पूछती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो तब वो बहाना बनाता है कि मेरे पैसे यहाँ पर गीर चुके थे मैं बस उन्हीं पैसों को करता है कि तुम्हें इस लड़की का ट्यूशन लेने जाना है फिर हम Kelvin को उसके घड़ पर देखते हैं जहां पर वो आपने उसी एक्सपेरिमेंट के बारे में सोच रहा था जिससे कि वो इंसानों को गायब करने वाला था और कैसे उन साइंटिस्टों ने उसका मजा कुड रहे थे लेकिन Kelvin ने मन ही मन में ये पक्का कर दिया था कि वो चाहे कुछ भी हो जाए उस दवा को बना कर ही रहेगा जिससे कि इनसान गायब हो सके वो फिर से अपनी रिसर्च वगड़ा करता है और फिर से उस दवा को डेवलप करने का काम शुरू करता है कुछी दिनों मे वो एक फॉर्मिला बना लेता है फॉर्मिला तैयार होने के बाद वो आपने खरगोश पर इसे ट्राय करता है लेकिन इस बाड़ भी कुछ भी नहीं होता वो फिर से अपने इस फॉर्मिलो की कम्यों को ढूंडता है उन्हें पूरा करता है और किसी तरह इस दवा को पूरा complete कर लेता है जिसके बाद जब वो ये injection अपने खरगोश को लगाता है तब वो खरगोश गायब हो जाता है अपनी दवा को काम करता हुआ देखकर केलविन की खुशी का ठिकाना नहीं था खरगोश के गायब होने के बाद वो खुद पर इस दवा को लगाने की सोचता है तब ही उसका सपना तूटता है और जब वो उठता है तब वो ये मन हिमन में ठान लेता है कि वो अपने इस सपने को जरूर पूडा कड़ेगा तब ही केलविन को प्रिंसिपल का दिया हुआ वो एड्रेस याद आता है जिसका tuition लेने के लिए उसे principal ने कहा था फोरण वो आपना वो invisible होने वाला injection खुद को लगाता है और वो उस लड़की के घर पर जाता है जहाँ पर वो उस लड़की के कपड़े वगेड़ा उतारता है और उस लड़की के खुब मजे लेकर फिर से अपने घर वापस आ जाता है अगले दिन केल्विन अपने students का एक surprise test लेता है और खुद table पर बैट कर book पढ़ने लगता है फिर test का time पूड़ा होने के बाद सारे students मिलकर एक book को एक साथ जमीन पर गिड़ा देते हैं जिसकी आवाज से केल्विन अचानक से डढ़कर उठता है और उसे ड़रा हुआ देखकर वो बच्चे काफी खुश होते हैं और उसका मजाक उड़ाते हैं आगे हम देखते हैं कि प्रिंसिपल एक बच्चे को अपने office में बुलाती है और वो उस बच्चे से कहती है कि तुम्हारा math बहुत खराब है अगर तुम्हें ऐसे ही पढ़ाई पर ध्यान नहीं दोगे तब तुम्हें आगे किसी भी college में admission नहीं मिलेगा आगे प्रिंसिप के साथ घपा घप करता है फिर हम Kelvin को देखते हैं कि उसे अपने बच्चपन का सपना आया है वो सपने में देखता है कि एक doctor उसकी मां से कह रहा है कि Kelvin का दिमाग काफी sharp है और अगर वो किसी चीज को ठान लेता है कि वो ये करके रहेगा तब वो किसी भी हालत में इस चीज क को पाकड़ ही रहेगा लेकिन इसका दिल उतना मजबूत नहीं है इसलिए अगर कोई इसका मजग उड़ाता है तो इस चीज को ये सह नहीं पाता और काफी जाता गुस्सा हो जाता है आगे हम दो students को देखते हैं जो की bathroom में बात कर रहे होते हैं कि वो Kelvin से बदला लेंगे क् Principal Kelvin से पूछती है कि क्या तुमारी कोई girlfriend है या फिर तुमारी क्या शादी हो चुगी है जिस पर Kelvin कहता है कि ना ही मेरी कोई girlfriend है और ना ही मैंने कभी लड़की के साथ कुछ किया है जिसके बाद Principal उसके पास जाती है और उसे seduce करने लगती है लेकिन पता नहीं क्यों Kelvin Principal को invisible होने वाली दवाई का injection मिल गया था जिसके बाद वो Principal के पास जाता है और उसके साथ intimate होना शुरू करता है लेकिन intimate होते समय ही वो आपनी Principal का murder कर देता है क्योंकि उसने उसे धमकी दी थी और ये उसे बिलकुल भी पसंद नहीं आया था फिर जब Kelvin अपनी class में जाता है के बाद वो एक कपल के पास जाता है सबसे पहले वो उस लड़के को मार देता है जिसके बाद वो उस लड़की के कपड़े फार देता है और उस लड़की को दोड़ा दोड़ा कर मारता है फिर दो लड़कियां जा रही होती है तभी उन्हें उस लड़की की लाज दिखती जिसके बाद वो डर कर अपने क्लास में जाती है, जहांपर केलविन पहले से बैठा हुआ था, वो उन लड़कियों के सामने जूटा बहाना बनाता है, कि वो पुलिस को बुलाने के लिए जा रहा है, और उन्हें उसी क्लास में रहने के लिए कहता है, केलविन बाहर जाकर इ दर्वाजे के तरफ भागती हैं, लेकिन दर्वाजा भी लॉक था, फिर वो एक लड़की को फिश टैंक में डुबा कर मार देता है, और जो लड़की बची थी, वो वही थी, जिसका एड्रेस प्रिंसिपल ने केलविन को दिया था, और उसे उसका ट्यूशन लेना था, औ जिसके बाद हम विकी नाम की एक लड़की को देखते हैं, जो की नहाने के लिए बाथरूम में जाती है, और उसका बॉइफरेंड बाहर खरा रहकर उसका इंतिजार कर रहा होता है, जिसके बाद केलविन अंदर जाता है, और उस लड़की को इलेक्ट्रिक शौक देकर मार देता है, अब विकी काफी दे तक बाहर नहीं आती, इसलिए उसका बॉइफरेंड अंदर जाकर देखता है, तब वहाँ पर उसे विकी की लाश मिलती है, तब ही उसको भी एक मुका पड़ता है, वो यहाँ से भागने की कोशिच करता है, लेकिन केलविन उसका पीछा करता है, और आखिर में उसे चट पर से नीचे गिरा देता है, और इस लड़के की भी मौत हो जाती है, फिर हम प्रिंसिपल का ओफिस देखते हैं, जहां पर एक कपल बैट का रोमांस कर रहा होता है, और फिर वो घपागप वगेड़ा करने के बाद जब बाहर जाते हैं, तब उस लड़की को याद आता है, कि वो बातरूम में आपना कुछ सामान भूल गई है, और जब वो उस सामान को लेने के लिए जाती है, तब वहाँ पर वो विकी की लाश को देखती है, जिसे देखकर वो बहुत चिलाती है, उसका बॉइफ्रेंड भी अंदर आ जाता है, उस से केल्विन को भी चोटे आती है, तभी इंजेक्शन का टाइम पूरा हो जाता है, और केल्विन फिर से दिखने लगता है, अब इन लोगों को पता चल गया था कि ये केल्विन ही है, तभी केल्विन मोका देखकर जॉर्डन पर हमला करता है, साथ ही वो उस लड़की को भी अपने पैरों से कुचल कर मार देता है जिसके बाद Kelvin अपने घर पर भागता है और वो जल्दी जल्दी में अपना सामान पैक कर रहा होता है ताकि वो शेहर छोड़ कर भाग सके लेकिन तभी यहाँ पर Jordan अपने साथ गन लेकर आता है लेकिन Kelvin किसी तरह Jordan की नजरों से बच कर फिर से वो invisible होने वाला injection लगा देता है जिसके बाद वो Jordan की खूब पिटाई करता है लेकिन तभी Jordan के हाथ भी वो invisible होने वाला injection लगता है और वो भी किसी तरह खुद को वो injection लगा देता है वो एक दूसरे की खुब पिटाई करते हैं तभी वहाँ पड़ा की जॉर्डन की गन हवा में उठती है और उससे फायर होता है जिससे एक आदमी मर जाता है गोली की आवाज सुनकर नीचे खरे पुलिस वाले भी उपर आते हैं वो दोनों डेट बाटी को देखकर उसे केलविन की लाज समझते हैं और उससे लेकर जाते हैं जिसके बाद केलविन जोर-जोर से हसता है क्योंकि जो मरा था वो जॉर्डन था अब केलविन यहाँ पर उखने वाला नहीं था वो फिर से अपना इंजेक्शन उठाता है और चुके केलविन की न्यूज साड़े न्यूज चानल पर बताई जा रही थी इसलिए वो अल्टेडी इन न्यूज चानल वालो पर काफी जादा गुस्सा था फिर वो एक न्यूज रूम में जाता है जहां पर एक रिपोर्टर केलविन की ही न्यूज कवर कर रही थी वो लाइव टीवी पर उसके पास जाता है और लाइव टीवी पर ही उसके साड़े कपड़े उतार देता है और वहीं पर उसे मार देता है अभी तक नॉर्मल लोगों को यही लग रहा था कि Kelvin की मौत हो चुकी है लेकिन उस reporter के साथ ये चीजे होने के बाद सभी लोगों को ये पता चल चुका था कि Kelvin अभी जिन्दा है और ये film यहीं पर end हो जाती है ऐसी ही movies देखने के लिए channel को please subscribe कीजिए और इन full movies को देखना है तो हमारे telegram channel को join कीजिए थेंक यू फर वाचिंग